Hello friends, welcome to my channel. तो आज का वीडियो थोड़ा अलग होगा। आज मैं आया हूँ TMC garden में, जो दत्ताजी साल्वे निसर्ग उद्यान है Thane East में। तो यहाँ पे अभी बहुत से टाइप्स ऑफ plants है, वो सब मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा।
तो वीडियो के एंड तक आप बने रहिए and do like, share and subscribe my channel. तो फ्रेंड्स, ये beautiful garden जो मैनेज कर रहे हैं उनसे हम बात करते हैं, विजय पाटिल सर से। Hi sir.
Hello.
तो सर, आप ये garden कितने सालों से मेंटेन कर रहे हो?
ये अभी 12 इयर्स हो गए
12 इयर्स हो गए। ओके, अच्छा,
और यहाँ पे कुछ भी नहीं था, सिर्फ ये यूकेलिप्टस यानी नीलगिरी का plants था।
ओके,
और बाकी ये जितना भी कुछ plants नज़र आ रहा है ये हम लोग ने बनाया यहाँ पे।
अच्छा अच्छा। तो ये अभी धीरे धीरे करके सब plants, अभी ओवरऑल कितने plants है टोटल?
यहाँ पे करीबन 500 वैरायटीज़ है plants का।
500 वैरायटीज है।
हाँ,
ओके, तो मैंने तो अभी बहुत से plants देखे हैं और कुछ और भी हम देखेंगे। तो इनका ये जगह का टाइमिंग कैसा है?
ये 7 बजे खुलता है सुबह और 9 बजे बंद हो जाता है।
ओके, 7 to 9। Okay,
हाँ, लेकिन एजुकेशनल पर्पज़ के लिए कभी भी आ सकते हैं स्टूडेंट्स लोग यहाँ पे।
अच्छा अच्छा।
यहाँ पे स्टडीज़ बोटानिकल कुछ ये रहेगा तो कभी भी आ सकते हैं।
और कुछ मैसेज देना चाहोगे आप व्यूअर्स को ये garden के लिए या कुछ? क्योंकि मॉर्निंग में भी मैंने सुना कि लोग आते हैं, वॉक भी करने आते हैं, राइट?
हाँ, काफ़ी लोग आते हैं। ये TMC का garden है और हमारे जो केदार पाटिल है उनके अंडर है, उनकी काफ़ी सहायता होती है इसमें
या हाँ, अच्छा, ओके ओके,
और उनको काफ़ी इंटरेस्ट भी है।
अच्छा,
तो करीबन जेवियर्स वगैरह, झुनझुनवाला, ये सब कॉलेजेस से स्टूडेंट्स लोग आते हैं यहाँ पढ़ाई करने
हाँ, अच्छा अच्छा,
और काफ़ी रेयर plants भी देखने को मिलते हैं, यानी कुछ ड्राई रीजन के plants है, कुछ एक्वेटिक है, ऐसे काफ़ी वैरायटीज़ ऑफ plants है जो देखने को मिलते हैं।
या ओके, अच्छा, या
तो एक ही जगह पर इतने सारे plants.
Plants हाँ देखने कभी मिलेंगे नहीं।
हाँ
और अभी देखते हैं हम सब plants का कलेक्शन, तो चलिए फिर देखते हैं।
हाँ, ओके।
क्या plants है फ्लोटिंग?
ये पिस्टिया है,
ओके, पिस्तिया है, बड़े साइज में है ये। आप ये देखिए, वाटर कैबेज बोलते हैं इसको, बहुत बड़े हैं।
वाटर कैबेज,
और यहाँ पे भी है, राइट?
और ये है कॉफ़ी कप्स बोलते हैं इसको क्योंकि ये पानी लेकर खड़े रहते हैं जैसा।
हाँ,
देखिए,
या कॉफ़ी कप्स। तो ये लिली plants है, ये देखिए।
ये मूसा वेलुटीना है,
अच्छा,
जो वो ड्रूप नहीं होता है।
ओ हाँ, ओके।
उसको बनाना भी आते हैं लेकिन इतने छोटे होते हैं।
अच्छा, ये छोटे साइज के बनाना आते हैं। ओके
हाँ, इससे थोड़ा बड़ा हो जाएगा लेकिन विथ सीड्स,
ओके
काफी सीड्स होते हैं उसमें।
Okay okay. अच्छा हाँ, तो ये कौन सा प्लांट है?
ये पैंडानस पिग्मी,
ओके,
ये एक केवड़ा जो बोलते हैं ना, उसका वैरायटी है, लेकिन ये मिनिएचर है।
हाँ हाँ हाँ, या ओके ओके,
ये उसका फूल का मिनिएचर।
अच्छा, ओके,
ये देखो, ये फ्लावर है उसका, और माइल्ड खुशबू रहती है इसमें।
हाँ, या अच्छा,
ये एक रेयर है, रैंडिया फॉर्मोसा।
ओके
ये भी डिलेनिया सफ्रुटिकोसा, ये भी हमारे यहाँ रेयर प्लांट है।
ओके, या। तो ये अभी garden पूरा कितना टाइम से है?
ये अभी 12 साल है।
12 साल से। ओके
12 साल पहले यहाँ कुछ भी नहीं था, सिर्फ ये नीलगिरी का प्लांट्स था।
ओके, सिर्फ एक झाड़ था नीलगिरी का।
हाँ, बाकी पूरा डेब्रिस था।
ओके ओके ओके,
करीबन 125 ट्रक यहाँ से डेब्रिस निकाला है और फिर यहाँ पे garden बनाया टीएमसी ने।
अच्छा, Okay okay,
ये एक रुद्राक्ष की वैरायटी है जो ब्लैक,
अच्छा, ये वाला ब्लैक, हाँ,
ये ब्लैक रुद्राक्ष।
ओके। और ये क्या है, फ्लावर है या क्या?
ये बीहाइव जिंजर बोलते हैं इसको,
ओके, मैंने कभी देखा नहीं ऐसा। <laughs>
जिंजीबर स्पेक्टाबाइल।
ओके,
ये बड़ा होते जाएगा, इतना तक आएगा वो।
अच्छा, बड़ा होता जाएगा, एक बड़ा है पीछे साइड में।
हाँ, और हर कंपार्टमेंट में से एक फूल निकलेगा ऐसा है।
ओके ओके, तो जस्ट अभी ये इनिशियल स्टेज में है,
हाँ, ये जस्ट शुरुआत है उसकी।
बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो फ्रेंड्स, ऐसे यूनिक plants भी आपको देखने मिलेंगे यहाँ पे।
ये एक रुद्राक्ष है।
ये वाला,
हाँ, ये इंडियन ऑलिव कहते हैं उसको, क्योंकि वो जो फ्रूट आते हैं उसको रुद्राक्ष के, वो एडिबल रहते हैं, जो सॉल्ट में वो उसे रख के फिर ऑलिव्स के जैसा खाया जा सकता है।
हाँ, ओके, हाँ, अच्छा, तो इन ये वाला प्लांट कौन सा है? इंडियन,
इंडियन ऑलिव कहते हैं, रुद्राक्ष की वैरायटी।
अच्छा, इंडियन रुद्राक्ष की वैरायटी।
हाँ,
ओके,
ये एक न्यू मारिका
ये भी एक है, ये कौन सा है?
नियोमारिका,
ओके, नियमारिका, ओके। हाँ अच्छा, कॉस्टस इग्नियस, ओके।
कॉस्टस इग्नियस।
अच्छा खासा यहाँ पे भी plants है।
ये वाइट गुलमोहर है,
अच्छा, वाइट गुलमोहर है यहाँ पे, ओके ओके।
लेकिन अभी थोड़ा और 2 साल जाएंगे उसको फूल आने में।
अच्छा अच्छा,
ये कॉफ़ी प्लांट है, Coffee, हाँ coffee arabica.
कौन सा है? Coffee plant, okay okay, coffee arabica,
ये कैलेथिया का वैरायटी है, वो सिगार प्लांट कहते हैं क्योंकि वो सिगार के जैसा उसको फ्लावरिंग आता है।
ये वाले बड़े या तो ये देखिए सिगार के जैसे उनको ये फ्लावर्स जैसा आया हुआ है।
ये भी कॉस्टस की एक वैरायटी है, अभी उसके फूल निकल गए।
अच्छा, कौन सा प्लांट है ये?
कॉस्टस की वैरायटी है ये।
अच्छा, एकदम रेडिश कलर के इसके फ्लावर्स है। तो ये ऐसे और बढ़ेंगे?
नहीं, ये ऐसे ही, और इसमें से फूल निकलते हैं जो अभी निकल चुके हैं।
ओके ओके, हाँ हाँ हाँ,
हाँ, वाइट कलर्स के फ्लावर्स रहते हैं।
ओके। बहुत ही पीसफुल लग रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जगह जगह पे ऐसे plants के नाम बताए गए हैं और इनके कुछ डिटेल्स भी दिए गए हैं।
ये भी एक कॉस्टस की वैरायटी है, कॉस्टस।
कॉस्टस लीव्स के जैसा ही है पूरा। तो ऐसे यूनिक फ्लावर्स plants आपको देखने मिलेंगे यहाँ पे।
ये है एबल मोचस,
जास एबल मोचस,
एबल मोचस मोस्टाटस,
ओके
यानी भिंडी की जात।
Okay okay.
ये है क्लाउसेना,
क्या है ये?
क्लाउसेना
हाँ, ये ऐसा सुपारी जैसा स्मेल आता है इसका। कैसा स्मेल है? <laughs> अच्छा
सुपारी जैसा, पान सुपारी। हे जायफळचं झाड आहे.
अच्छा, जायफल, ओके,
आता येऊन गेली त्याला।
हाँ हाँ। और ये?
ये है हेलिकोनिया रोस्ट्राटा।
अच्छा, तो ये इसका फ्लावर्स देखिए आप। तो अभी फ़िलहाल बारिश भी आ रही है, फिर भी हम लोग जितना कवर हो सका है उतना कर रहे हैं।
बैम्बूज देखना है।
हाँ, तो यहाँ पे बैम्बू ट्रीज है, ये देखिए आप, वैसा बहुत ही हाइटेड है ये अभी।
जायंट बैम्बू,
या तो अच्छा
ये गोल्डन बैम्बू है, ये जायंट बैम्बू बोलते हैं।
अच्छा, ये जायंट बाम्बू, तो ये भी बहुत साल के रहेंगे ना?
इसका साइज देखो।
या तो ये अभी आराम से 3-4 माले तक हाइट पे है ये, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो। ये देखिए कितना बड़ा है, ये जायंट बाम्बू ट्री है और ये गोल्डन बाम्बू ट्री है, और ये गोल्डन बाम्बू ट्री है जो एकदम छोटा है पर इसका भी हाइट है। तो ये ब्लैक बैम्बू ट्री है जो ज़्यादा मोटे नहीं है ये देखिए।
ये अपने जो जंगल में रहते हैं, हाँ, जो कंस्ट्रक्शन में काम आते हैं, ये एक बैम्बू है।
अच्छा जंगली, अच्छा वो वाले ट्री है, अच्छा जो कंस्ट्रक्शन में काम आते हैं। ये तो पूरा बाम्बू का ट्रीज का सेक्शन है। तो ये देखिए आप, ये भी एक स्ट्रेट आया हुआ है। और भी कुछ यूनिक plants है वो हम दिखाते हैं।
ये रॉन्डेलेशिया ओडोराटा, हाथ लगा के देखिए पत्तों को,
इतना एकदम रफ है ये, प्लास्टिक के जैसा लग रहा है ये लिटरली, और बहुत मोटा सा है।
प्लास्टिक जैसे।
कौन सा प्लांट है ये?
रोंडेलेशिया ओडोराटा
और इसके फ्लावर्स देखिए, एकदम रफ है ये। तो अभी यहाँ पे एक ऐसा रफली कितना टाइप्स का plants होएगा एक अंदाज?
500 के आसपास।
500 के आसपास। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे 500 टाइप्स के अभी plants है यहाँ पे।
ये रुद्राक्ष का है,
अच्छा रुद्राक्ष का है ये भी,
ये उसके पीछे जो बड़ा है सबसे, और वो भी रुद्राक्ष का।
हाँ
ये तीन वैरायटीज है यहाँ पे।
ओके। रुद्राक्ष के टोटल 6 टाइप्स के plants है यहाँ पे। यहाँ पे 3 वैरायटी है।
ये लिलीज है, वाटर लिलीज है,
अच्छा वाटर लिलीज है इसमें। ओके, तो ऐसे बहुत से यहाँ पे इन्होंने रखे हुए हैं, ये देखिए।
क्रेसेंशिया, बेगर्स बाउल बोलते हैं।
हाँ
साधु लोग के पास जो पानी पीने के लिए कमंडल हुआ करते थे, वो इससे बनाते थे।
हाँ हाँ,
ये बाजू से कट करके वो हैंडल बनाते।
कट करके, ओके। और एकदम नारियल जैसा पूरा कड़क है ये।
हाँ, ये ऊपर पूरा फ्रूटिंग है।
तो ये रुद्राक्ष का झाड़ है ना? हाँ, ऊपर है, ये देखिए।
फ्लावर्स देखने को मिलते थे तो अच्छा होता था।
हाँ, तो अभी रेनी सीजन में नहीं रहते ना इतने।
अभी आके गए सब फ्लावर।
अच्छा, आके गए अप्रैल में समर में।
ये तो पूरा भर गया।
अच्छा
ये भी एडिबल है। हाँ हाँ, इसके साइज एकदम छोटी होती है, वो भी उसी तरह से खा सकते हैं सॉल्ट में मिला के।
ओके, ये अच्छा ओके। और ये क्या है एकदम?
अडीना रुबेला।
एडिना रुबेला, जैसे थॉर्न जैसे लगे हुए हैं इनको, नीडल्स जैसे।
और ये अपना जो झाड़ू यूज करते हैं घर में, उसका प्लांट है।
हाँ हाँ हाँ, ओके। और जो झाड़ू यूज़ होते हैं उसका ये प्लांट है
ये यूज होता है झाड़ू में।
या ये यूज़ होता है। हाँ, ये देखिए यहाँ पे भी है। कौन सा ये?
एरिस्टोलोचिया,
एरिस्टोलोचिया, ओके। ये बहुत बड़ा है इसका ये।
इसको मदर्स वोम भी बोलते हैं क्योंकि उसका बड ऐसा रहता है वोम के जैसा।
ओके ओके ओके, या ये देखिए,
और ये है इटलिंजेरा इलाटियर,
वाह। तो ये देखिए ब्यूटीफुल प्लांट है ये, बहुत बड़ा साइज है इसका।
इटलिंजेरा इलाटियर
ओके, ये अराउंड ये 6 इंचेस के रहेंगे, 6 to 7 inches.
सिथारेक्स, यानी फिडलवुड ट्री।
तो ये सीटारेक्स है, फिडलवुड ट्री। और यहाँ पे भी है। ये कौन सा प्लांट है?
ये भी इटलिंजेरा ही है लेकिन वो रेड कलर है।
ओके, बहुत ही ब्यूटीफुल है। हाँ, और यहाँ पे भी है, ये देखिए। और ये कौन सा प्लांट है?
ये भी हेलिकोनिया ही है, कैरबिया है,
अच्छा, इलिकोनिया ही है। ओके, कौन सा ये?
हिबिस्कस।
और एकदम इसका वाइट और ग्रीनिश पैटर्न है अलग अलग, ये देखिए। तो सर ये ऐसे फ्लावर्स हर सीजन में अलग अलग आएंगे, राइट?
ये हर एक सीजन में अलग अलग फ्लावर्स देखने को मिलते हैं यहाँ। यानी अभी रेनी सीजन के फ्लावर्स चालू हो जाएंगे, वो ख़त्म होने के बाद विंटर के चालू हो जाएंगे। ये हर एक सीजन में अलग अलग जो ब्लॉसम रहता है वो देखने को मिलेगा यहाँ।
या तो हम अलग अलग सीजन में फिर वीडियोस बनाएंगे तो लोगों को भी पता चलेगा कि क्या क्या फ्लावर्स है यहाँ पे।
हाँ,
या तो thank you sir, मुझे ये कवर करने का मौका मिला।
ओके।
या
तो फ्रेंड्स, इस garden में आप ज़रूर विजिट करके देखिए, बहुत ही पीसफुल लगेगा आपको। तो ये था आज का वीडियो, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताइए अगर आपको और भी ऐसे वीडियोस देखने हैं तो आगे।